नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त धनराज जी फिर आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। और आज का वीडियो सभी वेटनरियंस के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है साथियों। तो आज का वीडियो अपना मेलोनेक्स इंजेक्शन के ऊपर, मेलोनेक्स इंजेक्शन के पूरा डिटेल से समझाऊंगा साथियों, संपूर्ण जानकारी दूंगा मैं आपको और बहुत ही छोटे वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा इसको कैसे लगाना है, आईवी, आईएम, सब कट और इसको कितना एमएल यूज करना है, कौन सी बीमारी में लगाना है साथियों। अब बिना टाइम ख़राब के चलते अपने वीडियो की ओर। जो साथियों आपको स्क्रीन पे जो इंजेक्शन दिख रहा है मेलोनेक्स, इसमें साल्ट है मेलोक्सिकाम प्लेन, इसमें कोई भी अन्य साल्ट मिला हुआ नहीं है साथियों। और साथियों इसकी बहुत सारी कंपनी है जो मेलोनेक्स इंजेक्शन को बनाती है और वो मार्केट में चलते हैं, लेकिन साथियों इसमें कुछ अच्छे ब्रांड एक आते आते हैं, जैसे इंटास कंपनी का, जोविड कंपनी का। लेकिन साथियों अगर आप फील्ड में कहीं पे भी जाते हो और आप यूज में लेते हो, आप अपने पशु के लिए भी यूज में लेते हो साथियों, तो एक अच्छी कंपनी का, अच्छे ब्रांड का ही आपको यूज में लेना है मेलोनेक्स इंजेक्शन साथियों। तो साथियों अब रूट की बात कर लेते हैं कि इसको कैसे लगा सकते हैं। साथियों इसको आईवी भी लगा सकते हैं, जो आपने अगर मेरा वीडियो नहीं देखा है आईवी वाला कि आईवी कैसे लगाते तो वो भी आप देख सकते हो, मैं थंबनेल दिख रहा है आपको। इसको आईएम भी लगाते साथियों, अगर आपने आईएम वाला वीडियो भी नहीं देखा है तो वो भी देख सकते हो साथियों। और इसको सब कट भी लगा सकते हैं साथियों, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है थंबनेल्स, आपने सब कट नहीं देखा हो तो आप सब कट वाला वीडियो भी देख सकते हैं साथियों। इसको तीनों रूट से लगा सकते हैं साथियों। और साथियों जो इसकी मात्रा होती है वो पर एम एल में फाइव एम जी होती है, जो आपको साफ साफ दिख रही है। और साथियों इसकी जो डोज रेट होती है पशुओं के लिए वो zero point five K G पर बॉडी वेट के हिसाब से होती है। और आपको अगर इसका जो इंजेक्शन होते हैं इनका मात्रा नहीं निकालनी आती कि किस पशु में कितना लगाना है किसी भी इंजेक्शन को, तो उसका मैंने वीडियो डाल रखा है, आप डोज रेट निकालना सीख सकते हो आराम से, वो भी वीडियो देख सकते हो। और साथियों ये जितने मैं थंबनेल दिखा रहा हूँ आपको, इन सभी की वीडियो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और अगर आपको यहाँ नहीं मिलते तो आप चैनल पे जाके चैनल को खोल के भी आप ये सभी वीडियो देख सकते हो मेरे चैनल पे। मेलोनेक्स इंजेक्शन का रेशियो निकाला जाए तो इसको 10 किलो बॉडी वेट पे एक एम एल लगाना है साथियों। अब आप खुद कैलकुलेट कर सकते हो, बड़ा जानवर है तो कितना एम एल लगाना है। 100 किलो का अगर हमारा जानवर है तो उसमें आपको 10 एम एल लगाना है।
और
साथियों इसकी थोड़ी मात्रा ऊपर नीचे आप आराम से कर सकते हो, क्योंकि साफ साफ इंजेक्शन पे लिखा होता है कि वेटनरियन अपने हिसाब से इसकी मात्रा ऊपर नीचे कर सकता है साथियों। और एक बात ज़रूर ध्यान रखें कि घोड़ी में इसकी मात्रा थोड़ी सी बढ़ाई जाती है और अन्य एनिमल्स में अपन इसकी मात्रा कम करते हैं, लेकिन ये ज़रूर ध्यान रखें कि घोड़े घोड़ी में इसकी मात्रा थोड़ी बढ़ाई जाती है मेलोनेक्स इंजेक्शन की। बाकी जितने पशु है उनमें समान मात्रा की डोज लगती है, जैसे भेड़, बकरी, गाय, Buffalo, कुत्ता, बिल्ली सभी में साथियों इसकी सेम डोज लगती है घोड़ी को छोड़ के। और साथियों ये ज़रूर ध्यान रखना है कि अगर इसके साथ में अपन कोई दूसरा साल्ट यूज में लेते हैं तो वहाँ पे अगर डॉग और कैट में इसको यूज में नहीं लेते हैं फिर। अब साथियों मैं इसके रोगों के बारे में बता देता हूँ कि कौन कौन से रोगों में इसको काम में लिया जाता है मुख्य रूप से। तो साथियों उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको किसी भी प्रकार की मेडिसिन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए या किसी प्रकार की पशु किसी प्रकार की समस्या का समाधान चाहिए आपको, या veterinary से रिलेटेड कोई भी अपडेट चाहिए आपको, तो चैनल पे बने रहिए और जो घंटे वाला बटन दिख रहा है इसमें ऑल वाला ऑप्शन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। साथियों जो आर्थराइटिस जो गठियाँ होती है उस रोग में इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, बहुत ही शानदार। और साथियों आपको जहाँ पे दर्द और सूजन हो वहाँ पे इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। मेलोनेक्स का सबसे अच्छा रिजल्ट है दर्द और सूजन में साथियों। और ये थोड़ा बुखार में कम काम करता है साथियों, लेकिन दर्द और सूजन में इसका बहुत ही शानदार रोल होता है साथियों। और लो टेम्परेचर में सबसे अच्छा इंजेक्शन है मेलोनेक्स इंजेक्शन, और ज़्यादा टेम्परेचर में तो इसका कॉम्बिनेशन काम में लिया जाता है दर्द सूजन के लिए।
इसके अलावा इसका उपयोग निमोनिया बीमारी में भी किया जाता है, थनैला रोग में भी किया जाता है, थनैला को मैस्टाइटिस बोलते हैं। और उसके तीनों स्टेज के वीडियो मेरे चैनल पे पड़े हुए हैं जो आप जाके देख सकते हो कि थनैले रोग के क्या इलाज है। फूल पाचा प्रोलेप्स या शरीर निकलना बोलते हैं पशु को, उसमें भी इसको काम में लिया जाता है। और उसके भी तीनों स्टेज के वीडियो मेरे चैनल पे पड़े हुए आप जाके देख सकते हो। पशु में किसी भी प्रकार की अकड़न, लंगड़ापन, किसी भी प्रकार की सूजन है तो आप बेझिझक इसको यूज में ले सकते हैं। और सभी वेटनरियन प्रैक्टिशनर भाई ये ज़रूर ध्यान रखें इसके टेम्परेचर का, स्टोर का, क्योंकि इसको नॉर्मल लगभग 25 से 30 जो टेम्परेचर होता है उसके बीच में रखना है आपको, क्योंकि अगर आप ज़्यादा हाई टेम्परेचर पे रखोगे तो उस पर भी ये ख़राब होने के चांस है और लो टेम्परेचर पे रखोगे तो उस पर भी आप ख़राब होने के चांस है। इसलिए इसको 25 डिग्री पे ही रखना है, 25 से 30 के बीच में। तो आप अपने पास रखें कि अगर ज़्यादा केस देखते हो तो आप सौ एम एल वाली जो वाइल आते हो वो ला सकते हो, और आप एक दिन में कम केस देखते हो तो आप तीस एम एल वाली जो वाइल आती है वो भी आप ला सकते हो। लेकिन विशेष तौर पे इसके स्टोरेज का जो टेम्परेचर है वो ज़रूर ध्यान रखना है आप, यानी इसको 25 डिग्री के आसपास ही रखना है। और आप इसको फ्लूइड में डाल के आराम से लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये ज़रूर ध्यान रखना है कि जो फ्लूइड है उसके साथ में दूसरा इंजेक्शन मिक्स ना करें इसके साथ में, इसको ओनली फिर अलग से ही अकेले कोई फ्लूइड में डालना है आपको। और सिरिंज में भी अगर आप I am लगा रहे हो इसको तो सिरिंज में भी आप इसको अकेले को लगाए, इसके साथ में कोई दूसरा इंजेक्शन मिक्स ना करे सिरिंज में। और साथ ही उसी सिरिंज से अगर आप दूसरा इंजेक्शन लगा रहे हो तो उस सिरिंज को एक बार गर्म पानी से ज़रूर फ्लश कर ले, क्योंकि छोटी मोटी गड़बड़ होने के चांस रहते हैं, इसलिए ये सावधानियाँ ज़रूर रखें आप। और वैसे आप ड्रिप में आराम से डाल सकते हो, डी एन एस में, एन एस में, डी फाइव में, आर एल में आराम से, लेकिन अकेले को डालना है और इंजेक्शन इसके साथ मिक्स नहीं करने है। एक बार फिर बता दिया। साथियों, आप अगर इसको बुखार में यूज ले रहे हो तो इसके साथ में जो पैरासीटामोल का कॉम्बिनेशन होता है वो यूज में लेना है आपको, जिसमें डेढ़ सौ एम एल पर एम जी पैरासीटामोल भी आपको इसके साथ में यूज लेना है। साथियों, इसके अलावा ये इंजेक्शन प्रेगनेंसी में बिल्कुल सेफ है, आप आराम से किसी भी स्टेज में आप इसको यूज में ले सकते हो। आपका पशु गाभण हो या नहीं हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये बिल्कुल प्रेगनेंसी सेफ है और छोटे काफ बछड़ों में आप इसको आराम से लगा सकते हो। Thank you all of you, मिलते हैं अगले।